नमस्कार दोस्तों, pathfinder पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, पिछले कई महीनों से ये कई बार हो चुका है जब भारत और यूएस से कंबाइंड रूप से प्रपोजल लेकर जाते हैं यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में किसी व्यक्ति को टेररिस्ट डेजिग्नेट करने के लिए, और China उस प्रपोजल को ब्लॉक कर देता है। इस लिस्ट में अब एक और नाम शामिल हो गया है, वो है Shahid Mahmood. कौन है ये Shahid Mahmood जिसको China UN sanction से बचा रहा है? आइए इसी के बारे में और ज़्यादा जानते हैं। Who is Shahid Mahmood whose designation as terrorist was blocked by China at the UN? क्या है पूरी न्यूज़ समझ लेते हैं। तो China ने ब्लॉक कर दिया है proposal by India and USA, जिसमें UN United Nation Security Council में लिस्ट करना था lashkar-e-Taiba के लीडर Shahid Mahmood को एज ग्लोबल टेररिस्ट, लेकिन China ने इस सैंक्शन को ब्लॉक कर दिया, इस प्रपोजल को ब्लॉक कर दिया। ये चौथी बार है in many months, recent months में अगर इस साल में मैं बात करूं, जहां पे Beijing has been blocking the bids to blacklist Pakistan based terrorist at the UN. इससे पहले हमने पिछले महीने भी एक सेशन किया था जिसके बारे में आगे हम बात करेंगे। Now the latest move, ये जो हाल ही में ऐसा किया गया China के द्वारा, ये उस समय पर किया गया जब यूएन के secretary general Antonio Guterres Bharat की यात्रा पर हैं। वो भारत आए हुए हैं और वो गए थे 26/11 के जो विक्टिम्स थे मुंबई टेरर अटैक के, उनको अपनी होमेज देने। And this attack we all know was carried out by the LeT, Lashkar-e-Taiba. ठीक है, भारत और यूएस ने प्रपोज किया कि महमूद जो कि 42 वर्ष का है, इसको डेजिग्नेट किया जाए global terrorist under the 1267 al Qaeda sanctions committee. Now what is this 1267 al Qaeda sanction committee, ये भी हम आगे सेशन में डिस्कस करने वाले हैं, सो बने रहिएगा, सेशन को अंत तक देखिएगा, of the UN Security Council. ठीक है, इसी के बारे में और ज़्यादा डिटेल में बात करते हैं, बट बिफोर मूविंग फॉरवर्ड आप मुझे फॉलो कर सकते हैं टेलीग्राम चैनल्स पर for all my class update schedules and PDFs. Unacademy app पर भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं दोस्तों, मेरी सभी स्पेशल क्लासेस के लिए और प्लस कोर्सेज के लिए। Enroll करने के लिए आपको सिर्फ मेरा कोड यूज़ करना है NDLIVE10। Special class timings are 10:30 AM, सुबह सवा दस साढ़े दस बजे सेशंस होते हैं। Enroll कीजिए with my code NDLIVE10। चलिए, Unacademy Ultra Combat की मैं आपको बता दूं, this is a festival combat जहां पर आप बहुत सारे प्राइजेस जीत सकते हैं along with the scholarship and Amazon gift vouchers. अभी जाइए Enroll कीजिए, संडे को ये होने वाला है, Saturday को, सॉरी this is Saturday, 22 October को ये होगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डिटेल्स गिवन है, आप जाकर Enroll कर सकते हैं। चलिए, Shahid Mahmood कौन है पहले जान लेते हैं। तो according to the US Department of Treasury, US का जो डिपार्टमेंट ऑफ ट्रेजरी है जिसने डेजिग्नेट किया है महमूद को एक specially designated global terrorist, SDGT category में है वो, 2016 में ही ऐसा कर दिया गया था। ये एक सीनियर lashkar-e-Taiba का सदस्य है, कराची बेस्ड ये ऑर्गेनाइजेशन है LeT, हम सभी जानते हैं। And he has been affiliated with the group since at least 2007, और ये 2007 से कम से कम LeT से जुड़ा हुआ है। ठीक है, जून 2015 से लेके जून 2016 तक ऐसा माना जा रहा है कि महमूद ने वाइस चेयरमैन की तरह काम किया है ऑफ फलाह इंसानियत फाउंडेशन FIF, जो कि एक ह्यूमैनिटेरियन और फंड रेजिंग आर्म है LeT का, lashkar-e-Taiba का। 2014 में महमूद लीडर था FIF का कराची में।
2013 अगस्त में महमूद को आइडेंटिफाई किया गया था as a LeT publication wing member. जो lashkar e taiba का पब्लिकेशन विंग है उसका सदस्य भी इसको आइडेंटिफाई किया गया है। महमूद अलग-अलग देशों में ट्रैवल करता है LeT के बिहाफ पर। यहाँ पर मैं आपको बता दूं, हाल ही में ही ट्रैवल टू बांग्लादेश, बांग्लादेश भी गया ताकि ये जो भी बर्मीज माइग्रेंट कैंप्स हैं ना, जो बर्मा के माइग्रेंट कैंप्स वहाँ लगे हुए हैं, उनको फंड्स प्रोवाइड कर सके, उनको पैसा डिस्ट्रीब्यूट कर सके। किस पर्पस से, किस उद्देश्य से, ताकि LeT के रिक्रूटमेंट को फैसिलिटेट किया जा सके, उसको और ज़्यादा बढ़ाया जा सके, स्पीड अप किया जा सके। नाउ China ये पहली बार ऐसा नहीं कर रहा है, China ये बार बार करते जा रहा है। प्रीवियसली अगर अगस्त की बात करें, China ने एक प्रपोजल जो दिया गया था यूएस और इंडिया के द्वारा यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में टू ब्लैकलिस्ट अब्दुल रऊफ अजहर, इसको भी होल्ड पर डाल दिया था। Who is the brother of Jaish Mohammed chief Masood Azhar, और एक सीनियर सीनियर लीडर है पाकिस्तान बेस्ड टेरर ऑर्गेनाइजेशन का, तो इसका भी सैंक्शन लगना था, इस पर भी, इसके प्रपोजल को भी होल्ड पर डाल दिया China ने। जून की अगर हम बात करें तो जून में अब्दुल रहमान मक्की, उस पर भी प्रपोजल आया था फ्रॉम यूएन एंड इंडिया कि इसको भी, ये भी पाकिस्तान बेस्ड टेररिस्ट है, इसको भी लाना चाहिए बारह सड़सठ अलकायदा सैंक्शन कमेटी के अंडर, इस पर भी सैंक्शन लगना चाहिए। एग्जैक्टली क्या होता है मैं अभी आपको बताऊंगी आगे कि क्यों बारह सड़सठ जो अलकायदा सैंक्शन कमेटी है इसका मतलब क्या है। अगर सैंक्शन लगता है किसी व्यक्ति पर या किसी व्यक्ति को इस तरह से ग्लोबल टेररिस्ट घोषित किया जाता है बारह सड़सठ अलकायदा सैंक्शन कमेटी के अंतर्गत, तो उससे क्या इफेक्ट होता है, उसका रिपरकशन क्या है, उसके बारे में हम बात करेंगे अभी। अभी जैसा कि मैंने आपको बताया, सितंबर में भी China ने lashkar e taiba के टेररिस्ट साजिद मीर को ग्लोबल टेररिस्ट घोषित करने से फिर से इस बिड को जो प्रपोजल आया था उसको ब्लॉक कर दिया था। मीर, यहाँ मैं आपको बता दूं, ये इंडिया का मोस्ट वांटेड टेररिस्ट है और ये यूएसडी फाइव मिलियन की इस पर बाउंटी भी है, ठीक है, by the US for his role in छब्बीस ग्यारह मुंबई टेरर अटैक्स। तो मुंबई टेरर अटैक्स में भी इंक्लूडेड था। तो ऐसे व्यक्तियों को पहले भी China बचाता हुआ चल रहा है। चलिए अब बात करते हैं बारह सड़सठ अलकायदा सैंक्शंस कमेटी एक्चुअली ये क्या है जिसमें सैंक्शन लगाने के लिए बात की जा रही है। तो ये जो कमेटी है ये पार्ट है यूएन सिक्योरिटी काउंसिल का, और इसका उद्देश्य या इसका जो पर्पस है या जॉब है वो है इंटरनेशनल सैंक्शंस लगाना टेररिस्ट के विरुद्ध। जो भी टेररिस्ट हैं उस पर अंतर्राष्ट्रीय सैंक्शंस लग जाते हैं, ठीक है। इनकी इसकी दो कमिटीज जो इस तरह का सेम रोल करती हैं वो है counter terrorism committee and the security council committee, ठीक है। तो this committee is a part of UN Security Council. इस तरह की दो कमिटीज और हैं। अलकायदा कमेटी को स्टैब्लिश किया गया था as the al Qaeda and Taliban sanctions committee 15 October 1999 को, जब सिक्योरिटी काउंसिल ने रेजोल्यूशन लिया था बारह सौ सड़सठ इस रेजोल्यूशन के अंडर और डेजिग्नेट किया था अलकायदा को और तालिबान को एज टेररिस्ट बॉडीज। मतलब अलकायदा और तालिबान को टेररिस्ट बॉडीज डेजिग्नेट किया गया था यूएन सिक्योरिटी काउंसिल के रेजोल्यूशन 1267 के अंडर। तब इन तब इस कमेटी का गठन किया गया था। पहले अलकायदा और तालिबान सैंक्शन एक ही कमेटी थी, लेकिन 2011 में एक सेपरेट कमेटी बना दी गई थी तालिबान के लिए। ठीक है, तो यूएन सिक्योरिटी काउंसिल के अंडर ही गई ये कमिटीज गठित की गई हैं। स्पेशली इन ऑर्गेनाइजेशंस को टेरर ऑर्गेनाइजेशंस घोषित करती हुई कमेटी है जिसपे बारह सड़सठ सैंक्शन लगता है। ठीक है ना, ये रेजोल्यूशन बारह सड़सठ एक्चुअली है क्या जिसकी बात की जा रही है? तो ये जब अडॉप्ट ये अडॉप्ट किया गया था under the chapter seven of United Nations charter, और ये जितने भी यूएन के मेंबर्स हैं ना उनको कहता है कि वो फ्रीज कर दें एसेट्स ऑफ these people, जो भी इस कमेटी के अंडर सैंक्शन में चले जाएंगे, जिसको भी टेररिस्ट घोषित किया जाएगा, ग्लोबल टेररिस्ट घोषित किया जाएगा, उसकी एसेट्स को फ्रीज करना होता है यूएन मेंबर्स को, उसकी एंट्री और ट्रांजिट अपनी टेरिटरीज में उसको रिस्ट्रिक्ट कर देना है, वो अलाउड नहीं होगा ऐसे व्यक्ति का। प्रिवेंट डायरेक्ट और indirect supply, sale and transfer of arms, ऐसे लोगों को ना तो सेल किया जाएगा, ना ट्रांसफर किया जाएगा, ना सप्लाई किया जाएगा कोई भी आर्म्स एंड एम्यूनिशंस, हथियार भी नहीं दिए जा सकते हैं by the UN members and military equipments to any individual और एंटिटी एसोसिएटेड विद, कोई भी व्यक्ति या कोई भी एंटिटी जो अलकायदा से एसोसिएटेड है, ओसामा बिन लादेन से एसोसिएटेड है या फिर तालिबान से, as designated by the committee, जैसा कमिटी ने डेजिग्नेट किया है। ठीक है, समझ में आया? तो बारह सड़सठ जो रेजोल्यूशन है, ये जो सैंक्शन लगता है वो इस तरह की इसके रिपरकशंस होते हैं जिसको China बार बार ब्लॉक कर रहा है। चलिए जल्दी से सिक्योरिटी काउंसिल के बारे में जान लेते हैं। Security council, United Nation Security Council को स्टैब्लिश किया गया था 1945 में। ये छह प्रिंसिपल ऑर्गन्स में से है यूएन के। इसका जो हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क यूएसए में है। जो भी मेंबर्स हैं यूएन के उनको अग्री करना होता है और एक्सेप्ट करना होता है। अग्री, दे अग्रीड, वो अग्री करते हैं to accept and carry out decisions of the Security Council. Agree भी करते हैं और उनको डिसीजंस को मानना भी उनके लिए एक तरह से ज़रूरी होता है। जहां बाकी जो ऑर्गन्स हैं यूएन के वो रिकमेंडेशंस देते हैं to the members of UN, वहीं अगर सिक्योरिटी काउंसिल की बात करें तो सिक्योरिटी काउंसिल के पास ये पावर है कि वो डिसीजंस देते हैं that member state has are then obligated to implement under the charter. मतलब बाकी जो ऑर्गन्स हैं वो फिर भी रिकमेंडेशंस देते हैं कि आपको ऐसा करना है, ऐसा करना है टू द यूएन मेंबर्स, लेकिन सिक्योरिटी काउंसिल में जो डिसीजन लिए गए हैं उनको एक्चुअली मेंबर्स को they are bound to follow it, उनको इंप्लीमेंट करना जरूरी होता है। ठीक है, this is the power of Security Council here.
मेंबर्स की अगर हम बात करें तो UNSC 15 मेंबर्स होते हैं, 5 permanent, 10 non permanent members. Permanent members कौन कौन है सिक्योरिटी काउंसिल के? China, France, Russia, UK, USA. Now because it China is a permanent member, it has a veto. तो किसी भी चीज़ में जो कोशिश की जाती है किसी और कंट्री के द्वारा, उसमें वीटो लगा सकता है China, उसके बाद एक्स्ट्रा पावर है, ठीक है। हर साल जनरल असेंबली 5 नॉन परमानेंट मेंबर्स को इलेक्ट करती है out of 10 in total for a 2 year term, 2 साल के टर्म के लिए, ठीक है। दो दस नॉन परमानेंट सीट्स हैं वो डिस्ट्रीब्यूट की गई हैं रीजनल बेसिस पे, एज 5 मेंबर्स आएंगे अफ्रीकन और एशियन स्टेट से, 1 for the Eastern European state, 2 from Latin America and Caribbean states, 2 for Western European and other states. तो इस तरह से ये 10 मेंबर्स आते हैं, नॉन परमानेंट मेंबर्स आते हैं इन रीजन से, ऐसे डिवाइडेड है यहाँ पर। साथ में अगर वीटो पावर, जैसे मैं आपको बता रही थी, एक्सक्लूसिव डोमेन है पी फाइव मेंबर्स की, जो परमानेंट मेंबर्स है उनकी डोमेन है, जो काफ़ी बार क्वेश्चन की गई है by a lot of members, क्योंकि बहुत सारी कंट्रीज़ का ये मानना है कि जहां यूएन सिक्योरिटी काउंसिल इतना पावरफुल काउंसिल है, ऐसे में वीटो अगर कोई परमानेंट मेंबर लगाता है तो वो डेमोक्रेटिक नहीं है, ये डेमोक्रेटिक प्रिंसिपल्स के कॉन्ट्ररी है। तो इसको लेके काफ़ी क्वेश्चन भी किया गया, जिसके रिफॉर्म्स की बात भी चल रही हैं, लेकिन अभी फ़िलहाल तो ये ऐसे ही चल रहा है और China हर बार ऐसे सैंक्शंस को ब्लॉक कर देता है, तो ये लोग जो हैं ये खुला जो भी इनको करना है ये करते हैं, क्योंकि इनको डेजिग्नेट ही नहीं किया जा पा रहा है by the United Nations Security Council, उन पर सैंक्शन ही नहीं लग पा रहे हैं क्योंकि सैंक्शंस ब्लॉक हो जाते हैं China की तरफ से। चलिए दोस्तों, दोस्तों बैचेस हमारे शुरू हो जाएंगे 20 अक्टूबर, यानी कल से शुरू हो चुके हैं, अभी जाकर Enroll कर लीजिए। अभी आपको 9 महीने का प्लस सब्सक्रिप्शन मिल रहा है at a discounted rate till 24 October. आपको मेरा कोड यूज़ करना है NDLIVE10 और आप Enroll कर सकते हैं इस कोर्स के लिए और अपनी तैयारी को और बेहतर कर सकते हैं। CSAT का भी फिलहाल अर्ली बर्ड प्राइस चल रहा है, डिस्काउंटेड प्राइस 24 अक्टूबर तक ये प्राइस होगा। CSAT की इंपॉर्टेंस हम सबको पता है, आपको सिर्फ मेरा कोड यूज़ करना है NDLIVE10 to avail the discount here. Compete is now live, it is a battle जहां पर आप ये जान सकते हैं कि आप एक्चुअली कहां पर स्टैंड करते हैं कॉम्पिटिशन में, along with winning a lot of prizes here. इसी के साथ साथ चैंपियनशिप इज ऑल्सो बैक, 13 नवंबर को ये होने वाली है सुबह 11 बजे, जाकर Enroll कर लीजिए। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इसकी डिटेल्स मिल जाएंगी दोस्तों। लोन फैसिलिटी अवेलेबल है विद 0% EMI। इसका मतलब अगर आप लोन अवेल करना चाहते हैं इस नंबर पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, उनको बता सकते हैं मेरा कोड NDLIVE10 और लोन का प्रोसीजर शुरू कर सकते हैं। 2 घंटे में अप्रूवल मिल जाता है, मिनिमल पेपर वर्क है और 0% EMI का मतलब है कोई भी इंटरेस्ट आपका नहीं चार्ज होगा अगर आप लोन भी ले रहे हैं तो, ठीक है। ये भी अवेल कर सकते हैं। यूएससी, UPSC, CSE की टेस्ट सीरीज चल रही है प्लेटफॉर्म पर, ये भी आप अवेल कर सकते हैं विद माई कोड NDLIVE10। साथ ही लास्ट माइल जो कि इंटरव्यू गाइडेंस प्रोग्राम है वो भी शुरू हो गया है, आपको अभी जाकर Enroll करना है with my code NDLIVE10 and avail the benefit of all the experts and you can prepare your interview in the best way possible. Go enroll now. So that's it from my side. I hope you like the session. Don't forget to like, share and subscribe to the channel and also hit the bell icon so that you get notifications about our latest updates. That's it from my side. God bless. Thank you.